Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज आपके सामने जो बॉक्सेस आपको नजर आ रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्टिविटी छोटे बच्चों के लिए मल्टीप्लिकेशन की प्रैक्टिस के लिए। practice sheet है ये, और ऐसी practice sheet में बच्चों को मल्टीप्लिकेशन की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से हो जाएगी। और मैं फर्स्ट बॉक्स बड़े ध्यान से देखिए, ये कुछ नंबर्स 36, 9, 4, 81 ये सब मेंशन्ड है आपके सामने। तो कैसे इसको बच्चे परफॉर्म करेंगे ये ध्यान से देखिए, बहुत माइंड लगेगा उनका, दिमाग लगाना पड़ेगा, और जब प्रैक्टिस हो जाएगी तो उनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। सबसे पहले मैं फर्स्ट बॉक्स में आपको एक यहाँ पर वैल्यूज़ लिख के बता देता हूँ कि किस तरीके से उनको इसे परफॉर्म करना है। ये देखिए, जैसे इसका आंसर ये है four into nine thirty six, four को नाइन से मल्टीप्लाई किया thirty six, one multiply nine nine, nine multiply nine eighty one, four multiply one four. इस तरीके से ये मूव करना चाहिए। भी हॉरिजॉन्टल देखें मल्टीप्लाई करें तो इधर उसकी प्रोडक्ट हो, इधर भी इसकी प्रोडक्ट, वर्टिकली देखें तो नीचे इसकी प्रोडक्ट। इस तरह से बच्चों को अपना दिमाग लगाकर सोचकर अंदर बॉक्सेस को फिल करना है। तो बहुत इंटरेस्टिंग होगी ये एक्टिविटी। अब जैसे यहाँ पर अब सोचना पड़ेगा, जैसे बच्चों को आप कहेंगे सिक्स क्या होता है, six is equal to two multiply three या फिर थ्री मल्टीप्लाई टू, दो ही पॉसिबिलिटीज हैं। और फिफ्टीन का ऊपर से देखें तो थ्री मल्टीप्लाई फाइव या फिर फाइव मल्टीप्लाई थ्री। अब एक बात नोट करो, सिक्स वाले में भी थ्री आ रहा है, फिफ्टीन वाले में भी थ्री आ रहा है। जो थ्री कॉमन है वो थ्री यहाँ पे आएगा, यही बच्चों को बताना है, इससे इजीली होगा। जैसे थ्री यहाँ पर लिख दिया तो अब टू यहाँ लिखना ही पड़ेगा, थ्री टू ज़ार सिक्स। थ्री यहाँ लिख दिया तो फाइव ऊपर लिखना है, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, तो बच क्या गया फोर, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करने में मूव करना है। अब देखिए जैसे यहां पर है फाइव है तो क्या हो सकता है, वन मल्टीप्लाई फाइव या फिर फाइव मल्टीप्लाई वन, एक ही काम हो सकता है। मैं यहां पर वन मल्टीप्लाई फाइव कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि फाइव को आगे एट से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव एट ज़ार फोर्टी, एट को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, eight nine ज़ार सेवेंटी टू, nine multiply one अपने आप नाइन हो गया। चलिए आगे ट्राई करते हैं। नाइन्टी है जैसे, नाइन्टी या तो टेन मल्टीप्लाई नाइन लिखूं या नाइन मल्टीप्लाई टेन लिखूं। अगर मैं इसे टेन मल्टीप्लाई नाइन लिखूंगा तो चलेगा, क्योंकि टेन के टेबल में फोर्टी तो आएगा, टेन फोर ज़ार फोर्टी, नाइन के टेबल में टू ज़ार एटीन, देखिए फोर टू ज़ार एट अपने आप बन गया। लेकिन ये प्रैक्टिस बच्चे करेंगे, they will enjoy this activity, बहुत एंजॉय करेंगे। आगे देखिए जैसे 88 है, मोस्ट कॉमन क्या है, या तो 8 मल्टीप्लाई 11 या फिर 11 मल्टीप्लाई 8। अब मैं इसे 8 मल्टीप्लाई 11 लिखूंगा, क्यों? क्योंकि 8 के टेबल में 24 आएगा, 11 के टेबल में 66 आएगा।
अगर मैं यहाँ 11 लिखता तो 24 थोड़ा बन सकता था, नहीं बनता था। तो 11 सिक्स हज़ार थर्टी सिक्स, सिक्सटी सिक्स और 18 बनाना है, 6 यहाँ पे, सिक्स थ्री ज़ार एटीन, तो एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर भी बन गया है। लास्ट आज के लिए मैं इसकी वैल्यूज फिल करके दे रहा हूँ, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, सिक्स थ्री ज़ार एटीन, और आप वर्टिकली देखेंगे सेवन सिक्स ज़ार फोर्टी टू, टू थ्री ज़ार सिक्स। तो ज़रूरी नहीं कि यही 6 बॉक्सेस रहेंगे, आप अपने, अ, और बॉक्सेस बनाइए, बच्चों को मल्टीपल एग्जांपल्स दीजिए, बड़ी शीट बना के दीजिए। आपको आइडिया हमने कोशिश की इस वीडियो के थ्रू देने की कि इस तरह की practice sheet बच्चों को मल्टीप्लिकेशन की प्रैक्टिस के लिए आप दे सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.